Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. दोस्तों, प्रीवियस लेक्चर तक हम लोगों ने गांधी जी के ज़िंदगी का पहला पहलू देख लिया था कि कैसे उनका जीवन काल रहा था साउथ अफ्रीका के अंदर। ठीक है, साउथ अफ्रीका के अंदर गांधी जी को अचीवमेंट्स मिली थी कि नहीं मिली थी, बताओ। गांधी जी ने जिन भी चीज़ों को टेस्ट करा था, पैसिव रेजिस्टेंस हो, मॉडरेट अप्रोच हो, कुछ भी हो, उनको अपनी सत्याग्रह अप्रोच के या फिर दूसरी अप्रोच के बेनिफिट्स और लिमिटेशंस पता लगे थे। साउथ अफ्रीका में उन्होंने जो भी करा उसकी रेलेवेंस क्या उनके जीवन में, क्या रेलेवेंस है नेट प्रैक्टिस के लिए, है ना, जिसको आगे जाकर वो क्या करेंगे, यूज करेंगे उन सारी स्ट्रैटेजीज को इंडिया के अंदर, राइट। तो हम बात करते हैं, गांधी जी भारत आते हैं वापस। गांधी जी भारत वापस लौटते हैं 9 जनवरी 1915 को, और ये वो टाइम है जब हर साल हम लोग मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस, जिसमें हम संबोधित करते हैं किसको, इंडियन डायस्पोरा को, एनआरआईज को। क्यों? क्यों? एक तो वो हमारे लोग हैं, भारत का नाम ऊंचा कर रहे हैं विश्व में अलग अलग जगह अपना कंट्रीब्यूशन करके, और प्लस उनके रेमिटेंसेस से हमारे देश में नेशनल इनकम के ऊपर, जीडीपी के ऊपर प्रभाव पड़ता है, राइट, पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है। रेमिटेंस एक अच्छी चीज होती है, बुरी चीज होती है? अच्छी चीज होती है, बस उसका सोर्स भी अच्छा होना चाहिए जहां से वो बनी इनकम। <laughs> क्यों शाइनी, राइट? तो he was warmly welcomed. Warmly welcome तो ऐसे लिखा हुआ है, एयरपोर्ट में लोग खड़े थे जैसे इनके स्वागत में, कोई जानता नहीं था इनको ज्यादा। ठीक है, इनका जो काम था साउथ अफ्रीका के अंदर, ये लोगों ने काफी ज्यादा सुना था, लेकिन फिर भी सब लोग उत्साहित इस बात को लेकर थे कि हम भी जरा देखें गांधी नाम का पर्सन है कौन, जिसने हमारे हिंदुस-, हमारे हिंदुस्तानी भाई बहनों की इतनी मदद की, मदद करी साउथ अफ्रीका में। मैं आपको देखो रियलिटी बताता हूं, गांधी जी से मिलने में इस टाइम पर, या गांधी जी को जानते जो लोग थे या नाम सुना था, उत्साहित इस टाइम पर वही लोग थे जिनके परिवारजन, जिनके रिलेटिव्स जो साउथ अफ्रीका में थे ना, और जिनके, जिनके साथ अन्याय होता था और गांधी ने इंसाफ उनको दिलवाया था, वो लोग बहुत ज्यादा उत्साहित थे गांधी जी से मिलने के लिए।
अब जब ज़ाहिर सी बात है इंडिया में कोई परिवार अगर उनसे मिलने के लिए उत्साहित होगा तो पूरे के पूरे गाँव को बात पता होगी वो वाली, फिर तो पूरे के पूरे गली मोहल्ले को वो वाली बात पता होगी। यहाँ पर ये वाली बात हो रही है कि he was popular among the masses, लेकिन फिर भी जो पॉपुलैरिटी अभी चंपारण में जाकर मिलेगी उस जैसी पॉपुलैरिटी अभी नहीं है। गांधी जी इंडिया आते हैं, गांधी जी ने इंडिया आते गोपाल कृष्ण गोखले को थैंक यू बोला, याद है? उन्हीं के इनिशिएटिव से श्रेया लेक्चर देख लिया था बात का। गोपाल कृष्ण गोखले ना पूरे इंडिया का टूर कर रहे थे, मैंने इनको ये बताया था, ठीक है। उस टाइम पर गोपाल कृष्ण गोखले जो है वो ये बता रहे थे कि हिंदुस्तानी जो हैं वो किन एट्रोसिटीज का सामना कर रहे हैं साउथ अफ्रीका में। तो उस टाइम पर वाइसरॉय होता लॉर्ड हार्डिंग, ये वही है पर्सन करा था जिसने उसका एनलमेंट करा था उसका बंगाल पार्टीशन का, ठीक है। 1911 में ये वापस ले लेता अपना डिसीजन और लॉर्ड कर्जन ने 1905 में उसको इंप्लीमेंट करा था, राइट। इसने खुद निंदा करी थी अंग्रेजी हुकूमत की, जो कि लॉर्ड हार्डिंग ने खुद निंदा करी थी अंग्रेजी हुकूमत की, जो कि साउथ अफ्रीका के अंदर जिनके ऊपर चार्जेस लगे थे कि एट्रोसिटीज हो रही है, और उसने ऑर्डर दिया था श्रेया कि इंपार्शियल तरीके से इंक्वायरी हो। और ये सब कुछ हुआ गोपाल कृष्ण गोखले की वजह से, क्योंकि गांधी जी जो भी कर रहे थे सरकार बार बार एक कुछ ना कुछ नया प्रयास कर रही थी उनको झुकाने का। अब गांधी जी उस टाइम सर, उस टाइम से लेकर इस टाइम तक गोपाल कृष्ण गोखले को अपना पॉलिटिकल गुरु मानते थे, ठीक है। भगत सिंह का पॉलिटिकल गुरु कौन? करतार सिंह सराभा। आदर्श मानते थे ना भगत सिंह उनको अपना। तो गांधी जी को एडवाइस करा जाता है उनके मेंटर गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा, शॉर्ट में जी के गोखले, कि तुम ना एक बारी पूरे भारत का भ्रमण करो। तो गांधी जी बोलते हैं क्यों? कहते देखो तुम बाहर रहकर आए हो, मैं मानता हूं कि तुम हिंदुस्तानियों के बीच में ही थे, लेकिन तुम हिंदुस्तानियों के बीच में एक अनजान देश में थे। हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानियों की क्या हालात हैं, तुम इसको पहचानने के लिए कश्मीर टू कन्याकुमारी, गुजरात टू अरुणाचल, जिससे तुम्हें मिलना है, जिस भी गली मोहल्ले में जाना है, तुम एक बारी पूरा का पूरा भ्रमण करो एक साल के लिए। तुम जानो हिंदुस्तान है कैसा, जब तुम छोड़कर गए थे तब कैसा था, अब कैसा है। ये क्या करने की कोशिश करवा रहे हैं गांधी जी से कि गांधी जी लोगों की साइकोलॉजी को पहचाने। आगे जाकर गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी को रेडी करना चाह रहे हैं for a strong political setup. उसके लिए जनता के साथ तालमेल बनाकर मयूर बात तो करनी पड़ेगी ना जनता से, क्यों कुणाल?
तो पहले जानना पड़ेगा। अब जैसे कुणाल, मैं भले ही एमपी में पैदा हुआ हूं लेकिन मैं शुरू से दिल्ली रहता हूं, तो किस तरीके का सार्केज्म मध्य प्रदेश में यूज करा जाता है या गांव की बोली क्या है, बोलचाल क्या है, यहां पर कब आदमी टोंट में बात कर रहा होता है, ये मैं एकदम से तो नहीं पकड़ सकता ना अनटिल अनलेस मैं बहुत ज्यादा टाइम ना बिता लूं वहां पर मध्य प्रदेश में। डिफरेंस आ जाता ना ये वाली बात का। एरिया एरिया की अप्रोच की बात होती है ना। जैसे मैं अगर लोगों के साथ तालमेल बनाकर उनकी वेशभूषा, उनका पहनावा, उनका कपड़ा, उनका बोलचाल अगर ना सीख सकूं तो अक्सर किसी भी रूरल एरिया के अंदर लोगों को यही लगेगा ना कि ये शहर से आ गए हैं सूट बूट पहनकर और ये घमंड दिखा रहे हैं अपना कि हम शहर में रहते हैं, वो रहते हैं, जबकि हो सकता है कि वो सिर्फ किसी को हमारी टोन से लग रहा हो जो अर्बन एरियाज में लोग रहते हैं, अगर वो रूरल एरियाज के साथ इंटरेक्शन करें। अब बात यहाँ पर फॉरेनर्स की और इंडियंस की भी हो जाती है। अब गांधी जी इतने टाइम तक वहां पर रहे थे, ऑब्वियसली बात है तुम हिंदुस्तानी ही हो माना, तुम हिंदुस्तानियों के बीच में ही रहे हो ये भी माना, लेकिन फिर भी हिंदुस्तान का जो हिंदुस्तानी है उसका जीवन कैसे अलग है उसको पहचानने के लिए गोपाल कृष्ण गोखले इनको बोला कि एक साल का टूर करो। ये टूर इनका अच्छा चल रहा होता है, मयूर इनके पीछे एक पर्सन लग जाता है फिर, है ना, जिसको पता लगता है कि गांधी जी ने ऐसे ऐसे मदद करी थी साउथ अफ्रीका के अंदर, वो एक मसीहा है। वो पर्सन को बेस्ट अपने रीजन की समस्या को सॉल्व करने के लिए बेस्ट पर्सन जो उसके दिमाग में आता है वो आता है गांधी जी। और कौन होता है वो पर्सन जो कि कहीं पर भी जाए उनकी पूंछ लटक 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 के घूमता रहता है वो हर सेशन में पीछे पीछे। गांधी जी उसको डेट पे डेट, डेट पे डेट, तारीख पे तारीख देते चले जाते हैं। राजकुमार शुक्ला। प्रीवियस लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले एक बात बता देता हूं। एक बैठकर ना बातचीत हुई थी बड़े सारे लोगों की, जिसमें गांधी जी थे, वाइसरॉय लॉर्ड हार्डिंग थे, जनरल स्मट्स थे, लेकिन एक पर्सन था सी एफ एंड्रयूज। श्रेया, मेरा गांधी गांधी वाला वैल्यू एडिशन वाला लेक्चर देखा है आपने?
क्लास ट्वेल्व वाला जो अपना था, इंडिगो वाला, इसमें उस पर्सन का नाम सुना है। ये चंपारण आके याद करो, दिमाग पे जोर डालो। गांधी जी से रिक्वेस्ट करता है कि आपके जाने के बाद मैं यहाँ पर रुक जाऊँ क्या जरा सोशल वर्क करने के लिए? गांधी जी मना करते हैं, नहीं मैं किसी फॉरेन से, फॉरेनर से कोई हेल्प नहीं लेना चाहता, ये गलत इंपैक्ट पैदा करेगा। ये यही है वो पर्सन, यही है वो पर्सन जो चंपारण आके गांधी जी को बोलता है कि मैं, हम जो हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ हमारी लड़ाई है, आप अच्छे हो, अपने, आ, आपने हेल्प दी हमें, सब कुछ अच्छी बात है, लेकिन अगर हम किसी फॉरेनर से हेल्प या, या मदद लेते हैं, जनता के सामने वो एक अच्छा इंप्रेशन पैदा नहीं करेगा, तो सॉरी आप यहाँ पर नहीं रखोगे। आउटराइटली गा, गांधी जी इनके मुंह पे इनको मना कर देते, राइट। गांधी जी के इनिशिएटिव में जब गांधी जी को मासेस को समझाना होता था, स्पेशली मेल मेंबर्स को, तब तो गांधी जी खुद बात कर लेते थे। जब फीमेल से बात करनी होती थी बड़े सारे सेंसिटिव इश्यूज पर, तब किसको आगे करते थे? अपनी वाइफ कस्तूरबा गांधी को, है ना। यही रोल था इनकी वाइफ का इनके जीवन में कि जाओ तुम उससे बात करके आओ। चार बच्चों के नाम क्या? हाँ बस वही याद है तुम्हें, देवदास। <laughs> मनीलाल तो तुम्हें याद ही रहेगा, वो भी सी बात है। हरीलाल, मनीलाल, रामदास, देवदास। और श्रेय पारो वाला देवदास नहीं है, ठीक है, ये जेन्युइन नाम है, श्रेया मजाक नहीं कर रहा हूँ, गांधी जी के बच्चों के चार नाम है ये, ठीक है। कि तुम करो ये प्रैंक हो रहा है। <laughs> गांधी जो है, गांधी जी जो है, उनके पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले ने उनको एडवाइस करा कि तुम हिंदुस्तान का एक बारी पूरा का पूरा एक ब्यौरा करो, घूमो और जानो यहाँ पर लोगों का क्या, कैसा स्वभाव है, कैसा रवैया है, कैसा व्यवहार है। वो उनको एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल सेटअप के लिए रेडी कर रहे थे। तो गांधी जी ने अपने पॉलिटिकल मेंटर की बात मानी, गोपाल कृष्ण गोखले जी की, और पूरा एक साल जो है वो इसी चीज़ में स्पेंड करते हैं कि वो कंट्री को घूम, मतलब कंट्री में भ्रमण करते हैं, अलग अलग एरियाज़ में अलग अलग लोगों से मिलते हैं, अलग अलग कल्चर के लोगों से मिलते हैं, उनको डाइवर्सिटी पता लगती है, उनको ये पता लगती है कि जब मैं इंग्लैंड से यहाँ पर पढ़कर आया था, फिर साउथ अफ्रीका जाने से पहले जिस हिंदुस्तान को मैं छोड़कर गया था, अब वो हिंदुस्तान चेंज चेंज कैसे हो गया है। लोगों से मिले, लोगों ने इनको अपनी परेशानियाँ बताई, इनको ये बताया अलग अलग वाइस रॉय गवर्नर जनरल के टेन्योर के टाइम पर लोगों को किन किन एट्रोसिटीज़ का सामना पड़ना करना पड़ा, अंग्रेज़ जो हैं किस किस प्रकार से शोषण करते हैं। इनको किसानों से मिलकर ये वाली बात पता लगी कि किसान कैसे अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ पाता। इनको जो पढ़े लिखे लोग थे आ, उनके बारे में भी उनसे बात करके पता लगा कि कैसे लोग जो हैं वो पढ़े लिखे तो है लेकिन उनको फिर भी लीगल इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ करना नहीं आता, अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए लॉ कोर्ट्स में जाना नहीं आता, पिटीशन फाइल करना नहीं आती। बहुत कुछ जाना इन्होंने लोगों के बारे में, लोगों की कमियां जानी, लोगों की अच्छाइयाँ जानी, डाइवर्सिटी को जाना, डाइवर्सिटी को पहचाना। इनको लोगों से बात करके ये भी पता लगा कि लोगों के अंदर हिंदुस्तान में इस टाइम पर यूनिटी है कि नहीं है, ठीक है। और कल को अगर कोई मूवमेंट हो, कोई आंदोलन करना पड़े तो लोग कितनी जल्दी रेडी हैं सड़कों पर आने के लिए, ठीक है। तो ये मतलब लोगों से बात कर रहे थे, लोगों को जान रहे थे, ठीक है। And studying all the situations with great care. इस टाइम पर ही organise his ashram in Ahmedabad, जहां पर ये और इनके जो फॉलोअर्स थे from South Africa, they would lead a community life. और आपको पता ना, गांधी जी के सारे आश्रम का जो मॉडल है हिंदुस्तान में, उसका बेस क्या होता है, उसका बैकग्राउंड क्या होता है, कौन सा आश्रम? साउथ अफ्रीका में गांधी जी के आश्रम का नाम टॉलस्टॉय फार्म, ठीक है। और एक बात और याद रखना उसी के कंटेक्स्ट में, ये इनका फ्रेंड था ना जर्मन आर्किटेक्ट कैलेनबैच, इसने बनवा कर दिया था ये, याद आया? तो next year as well he continue to maintain his distance from political affairs. Home rule movement के अंदर भी इन्होंने कोई छेड़ाछाड़ी नहीं करी, जो कि इस टाइम पर मोमेंटम गैदर कर रहा था। क्यों? अभी आप रेडी नहीं हो, अभी आप एकदम से रेडी नहीं हो। गोपाल कृष्ण गोखले ने श्रेयन को पहले बोला अपनी कोचिंग खत्म हो जाने दे, फिर बैठी हुई यूपीएससी के एग्जाम में, कोचिंग करते करते अटेम्प्ट मत दे, ठीक है। आया था ना एक बंदी का कॉल श्रेया मेरे पास, है ना, कि मुझे पाँच चार महीने के अंदर कोर्स कंप्लीट करा दोगे? मैं कहा डियर कितना जख्म दोगे मुझे। फिर उस लड़की को पता लगा ये तो चालीस महीनों तक भी नहीं होने वाला। <laughs> तो Gandhi's own political understanding did not coincide with any of the political currents. देखो वही वाली बात है ना, आप गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले जी की बातों को उन, उनकी बातें सही लग रही है अब गांधी जी को। ये जिस हिसाब से सोच रहे थे ना कि राजनीतिक माहौल ये है हिंदुस्तान में, उस हिसाब से राजनीति ये इंडिया में प्रैक्टिस नहीं कर सकते। जब इनको पता लगा कि ग्राउंड लेवल पे सिचुएशन क्या है। देखो एक चीज होती है कि शाइनिंग ये ना एक बैरिस्टर थे, राइट। अगर ये सोचते कि मैं वकालत जिस तरीके से प्रैक्टिस करना चाहता हूँ वो साउथ अफ्रीका में कर लूँ, तो प्रशासन अलाउ नहीं करेगा वहां पर, राइट। पहले तो कर भी देता, लेकिन जो इनकी फिर बाद में हरकतें रही हैं तो उससे तो यही ये पोर्ट्रे हुए कि ये भड़काने आए हैं यहाँ पे लोगों को, प्लांटेशन वर्कर्स जो है वो काम नहीं करते हैं अब, है ना, ज़्यादा ही उत्साहित और मोटिवेटेड हो गए हैं, सर्टिफिकेट जला रहे हैं, कभी इतनी हिम्मत थी नहीं उनके अंदर। तो ये जिस प्रकार से मतलब जो इनकी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग जो थी वो जिस तरीके की पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स, पॉलिटिकल करेंट्स जो एक्टिव थे ना इंडिया में, उसके साथ मैच नहीं कर रही थी, कॉन्साइड नहीं कर रही थी। अब वही वाली बात है, <coughs> सॉरी, जब आप बहुत कुछ करना चाहते हो लेकिन वो कंटेम्प्रेरी रियलिटी के साथ मैच नहीं करता, आपको फिर अपने हिसाब से अपने आपको फिर अपने आप को मोल्ड करना पड़ता है सिचुएशन के हिसाब से, राइट। बहुत सारी चीजें श्रेया ऐसी होती है कि जो हम ना ठकुराइन मतलब स्वयं इच्छा से करना चाहते हैं कुणाल जिंदगी में, लेकिन फिर वही वाली बात है ना कुणाल, ये वाली बात आ जाती है ना कि यार उसका करियर होगा कि नहीं होगा, उससे घर पर रोटी कल को आएगी कि नहीं आएगी, सिर्फ शौक शौक जो है उसको साइड रखकर जो वास्तविकता है उसको नहीं भूला जा सकता है, राइट। ऐसा होता है कि नहीं होता है? अब आप में से एक बात बताओ, कितने लोगों को ये लगता है इस टाइम पर अगर आप सिंगर बनने का सपना देखो और इसको करियर आप अपना बनाओ तो अरबों खरबों खेल जाओगे और आपके पास किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं रहेगी? बताओ। आप बिग बॉस में जाओगे तो आपको बहुत पॉपुलैरिटी मिल जाएगी, आप रोडीज में जाओगे तो आपको सीरियल और शोज मिलने लगेंगे। स्ट्रगल वाले जीवन है कि नहीं है श्रेया बताओ? घर वाले कभी हमें सपोर्ट करेंगे इस चीज के लिए? हम खुद भी कभी अपने बच्चों को भेजेंगे ऐसी फील्ड में? वास्तविकता नहीं है ना, ये हिंदुस्तान की नहीं है रियलिटी भाई, जिस टाइम पर होगी तब देखा जाएगा। तो यहाँ पर गांधी जी की जो पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग थी, और वो मनी मन में, और गोपाल कृष्ण गोखले जी को thank you भी बोलते हैं कि thank you, एकदम से मैं राजनीति में नहीं कूदा, वरना मैं अपनी चलाता तो फिर मुझे सेटबैक लगता, मैं डायलेमा में चला जाता, क्योंकि यहाँ पर वास्तविकता अलग है। और इसी बात का वो, इसी बात के लिए वो बहुत ज्यादा थैंकफुल थे अपने पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को कि सही आपने बोला था कि हिंदुस्तानियों का जीवन साउथ अफ्रीका में बहुत अलग है, यहाँ पर बहुत अलग है, क्योंकि प्रशासन की जो जड़ें हैं ब्रिटिश हुकूमत की वो साउथ अफ्रीका के अंदर कम फैली हुई हैं, लेकिन ब्रिटेन की परछाई इंडिया के ऊपर ज्यादा पड़ रही है। यहां पर आप राजनीतिक माहौल में गर्मा गर्मी नहीं दिखा सकते ना इतनी ज्यादा, बताओ, है ना? सोच समझ के काम करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? दूसरी एक और चीज थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने उनको यह भी बोला था कि देखो जो बड़े बड़े दिग्गज नेता है ना, उनके काम में किसी भी रीजन में अड़ब, अड़बंगा मत अड़ाना, क्योंकि सारे लोग अभी एक वी फीलिंग के साथ मूवमेंट को रेज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। श्रेया देखा था ना हमने, एक्सट्रीमिस्ट भी देखो मॉडरेट्स का साथ देते देते, शायद कौन से सेशन में साथ हुए थे, ये क्या कहते हैं, सूरत में तो अलग हुए थे, इलाहाबाद नहीं लखनऊ, लखनऊ पैक्ट है ना 1916, लखनऊ पैक्ट के बाद ये दोनों मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट साथ आ गए थे। एक्सट्रीमिस्ट ने बोला था ना कि जो कहोगे भाई हम वैसा मानेंगे, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, बस तुम हमारा साथ दो। तो गांधी जी को बहुत अच्छे से समझाया गया था, बिल्कुल भी अड़बंगा या रुकावट पैदा करने की कोशिश मत करना, पहले तुम एक साल फ्री होकर बिल्कुल घूमो, टेंशन फ्री, तुम अपनी अपनी मत चलो। जैसे मेरे पास बहुत लोग आते हैं फाउंडेशन कोर्स के लिए, वो ये पूछते हैं, एक दो हफ्ते होते हैं उनको ज्वाइन करे हुए, आप में से तो कोई ऐसा नहीं था, लेकिन जितने लोग छोड़ के गए या एक दो बार मतलब जैसे मेरी कॉल पे बात हुई, आप ऐसे राइटिंग कब से करवाते हो? मैं कहा भाई उसके लिए तुम्हें कम से कम मेरे साथ पहले 18 से 20 महीने बिताने पड़ेंगे, या जितने मेरे लेक्चर्स होते हैं देखने पड़ेंगे। Essay in ethics is a combination of GS paper one two and three और सारा प्रीलिम्स का सिलेबस। उसके बाद एक पर्सन ऐसे लिख सकता है। और एथिक्स तो वो है पर्सन जिसने पर्सनल लाइफ जी हो। मैं यहाँ पर बोरिंग या फिर एडवेंचरस होने की बात नहीं कर रहा, एटलीस्ट उसने सोचा हो, समझा हो मुद्दों को, वो नैरो पैरोकियल आइडेंटिटी के साथ अपनी जिंदगी को ना देखते हुए आया हो। और एथिक्स का पेपर अच्छे से लिखने के लिए आप यकीन नहीं मानोगे, आपको मजाक लगेगा, मैं सब बता रहा हूँ, प्यार करना एक बारी और एक बारी अपना दिल तोड़वाना बहुत जरूरी है। बिना उसके आप केस स्टडीज में ना वो फील नहीं ला पाओगे। ये आपको रियलाइज हो जाएगा। अभी अगर ये आपको मजाक लग रही है ना ये वाली लाइन मेरी, अभी आपको दो महीने के अंदर मैक्सिमम मैं रियलाइज करवा दूंगा अभी ये, जब एथिक्स की तरफ बढ़ूंगा। आप में से जिसने कभी प्यार नहीं करा या जिसका दिल नहीं टूटा या जिंदगी नहीं जी भरपूर तरीके से या कभी सोचा ही नहीं जिंदगी जीने के बारे में, तो वो एथिक्स में ठुकेगा। तो गांधी जी की खुद की जो पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग जो थी, it did not coincide with the with any of the political currents that were active in India then. तो दो साल के अंदर अंदर गांधी जी कंक्लूजन पर आते हैं कि बेस्ट वे जो है कॉलोनियल प्रॉब्लम को टैकल करने का इंडिया के अंदर वो है सत्याग्रह। ये जान रहे थे ना सारी की सारी मूवमेंट्स के बारे में, है ना श्रेया, कि कहां पर कौन सी हिट जा रही है, फ्लॉप क्यों जा रही है, जनता के अंदर किस चीज की कमी है। इन्होंने दो तीन बातें पता लगाई। इन्होंने देखो ये पता लगाया, मॉडरेट मॉडरेट रेजिस्टेंस यहां पर काम नहीं करने वाली है, यहां पर काम करेगी हिंदुस्तान में पैसिव रेजिस्टेंस, जिसमें हम वॉयलेंस भी नहीं करते हैं और प्रशासन से अपनी बात भी कह देते हैं। दूसरी इनको ये चीज लगी कि कोई भी मूवमेंट फेल तब हो जा रही है, हिंदुस्तानियों में एक चीज की कमी है। बताओ कौन सी चीज की कमी? या फिर कभी कभी किसी लीडर ने उसके बारे में ओवर एम्फेसाइज करा ही नहीं, किस चीज की कमी? यूनिटी की। क्योंकि आईएनसी के ऊपर हमेशा से ब्लेम लगता हुआ है ना, प्रीवियस दो तीन चैप्टर से नहीं देख रहे शानी हम लोग के ये सूट बूट वाले लोग बोला जाता है, ये लोगों को जागरूक तो कर रहे हैं, उनके साथ एसोसिएट नहीं कर पा रहे, तालमेल नहीं बना पा रहे हैं। जनता आज भी डर डर के इनसे बात कर रही है। तभी तो गांधी जी कितने हम्बल तरीके से ये अपना सब आ, ये क्या कहते हैं पॉलिटिकल व्यवस्था को अपनाएंगे कि आश्रम वो जो है आ, जैसे उन्होंने ओपन करे अलग अलग जगह पर, ठीक है, वहां पर जाके रुकेंगे गरीब जनसंख्या के साथ, ऐसे लोगों के साथ जिनके साथ छुआछूत प्रैक्टिस होती है, अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस होती है, उन्हीं के साथ खाएंगे, उनके वॉशरूम साफ करेंगे, उनको एक नया नाम देंगे, चिल्ड्रन ऑफ गॉड, हरिजन की बात कर रहा हूं मैं, अनटचेबल्स।
माँ से ज्यादा ऐसे एसोसिएट नहीं करेगा गांधी जी के साथ? बताओ, कभी ऐसा वर्ग, ऐसा जो ऐसे जो लोग हैं वो कभी भूल पाएंगे गांधी जी को, जिनके लिए वो टॉयलेट साफ कर रहे हैं, उनके साथ बैठ के खाना खा रहे हैं, जिनको कोई पूछता पूछता तक नहीं उस टाइम के हिंदुस्तान में कि परछाई अगर किसी की पड़ जाए, उनकी परछाई अगर किसी और के ऊपर पड़ जाए तो उनको पता चला मारा जा रहा है। चंपारण में याद है जब वो अपना टास्क पूरा कर लेते हैं, कस्तूरबा गांधी को वो आगे भेजते हैं, श्रेया याद है वहां पर बीमारी आ गई थी, कोटेड टंग जिसकी होती थी, तो वो कैस्टर ऑयल प्लस वो कैस्टर ऑयल नहीं, कुछ एक दो दवाइयाँ होती थी, मैंने उसमें बता रखा है उस वैल्यूएशन वाले चैप्टर के अंदर, ठीक है। तो वो वो देते थे। प्लस एक याद है उनको एक औरत मिली थी जो कि रोज एक साड़ी पहनकर घूमती रहती थी, जिसके शरीर पर फलके पड़ गए थे, तो वो कस्तूरबा गांधी को भेजते हैं अपनी वाइफ को कि जाओ इनसे बात कर करो, उनको स्वच्छता बताओ कि कितनी इंपॉर्टेंट होती है, बॉडी बॉडीली हाइजीन कितनी एक इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है अपने आप को हेल्थी रखने के लिए। तो सोशल वर्क पर भी काम करते थे गांधी जी काफ़ी ज़्यादा, ओके। और ऐसा उन्होंने करने का सोचा यहाँ पर। तो he didn't subscribe to the ideas of the home rule movement, मतलब होम रूल मूवमेंट के बारे में जब उनको पता लगा कि लीडर्स क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, और स्वराज का उनका सपना क्या है, कैसे वो उसको वो करेंगे, वो क्या कहते हैं पूरा करेंगे, तो उनको ठीक है सुनने में सब कुछ चीज़ें ठीक लग रही थी, लेकिन उनको था यार अच्छी बात यह है कि मैंने होम रूल मूवमेंट का मैंने पार्ट में नहीं बना, फालतू में मेरी वजह से अड़बंगा होता, क्योंकि मेरे मैं इनके विचारों से सहमत नहीं हूँ। Since he didn't find it quite right to revolt against the British, especially when they were in difficulty <laughs> because of the First World War. देखो श्रेया, ये होता है पर्सन जो कि किसी की तकलीफ में किसी का फायदा नहीं उठाता, है ना, है ना शाइनी है सच्चाई के रखवाले। Also in also his faith in moderate means of also his faith in moderate it uh, moderate means of struggle was totally eroded. मतलब जो मॉडरेट जो तरीका अपनाते हैं ना पिटिशन वगैरह, क्यों इन्होंने ये चीज देख ली थी यहां पर, कहां गया इनका, इनका मॉडरेट फेस 1894 से लेकर 1906 साउथ अफ्रीका में इन्होंने देख लिया था, है ना, किससे कुछ नहीं होने वाला, प्रशासन तो वही है, अंग्रेज तो वही है ना जो साउथ अफ्रीका में थे, जो प्रशासन था, हुकूमत तो उन्हीं की है, सरकार तो उन्हीं की है। तो his faith, इनका जो विश्वास था in the moderate means of struggle, it was totally eroded. And Gandhian era को हम लोग कहते हैं it is also known as the era of struggle. Struggle क्यों? याद है सत्याग्रह के वो पॉइंट्स, ये कहते हैं सत्याग्रही जो होता है उसको स्ट्रगल के लिए रेडी रहना चाहिए। ये कायर इंसान की बस की बात नहीं है सत्याग्रह का रास्ता अपनाना, इसके लिए आपको निडर होना पड़ेगा, राइट।
सत्याग्रह के प्रिंसिपल्स याद है ना आपको, क्या भूल गए? ये वाला पॉइंट कहाँ गए? ये वाला पॉइंट याद है ना? Only the brave and strong could follow satyagraha. It was not for the weak and cowards. Even violence was prefer to cowardice. तो Gandhi ji reasons for not joining the existing political organisations. कैसी कैसी ऑर्गेनाइजेशंस इस टाइम पर चल रही थी? Home rule league, Indian National Congress, plus कुछ प्रोविंशियल लेवल पर जो एसोसिएशंस ऑर्गेनाइजेशन जो चल रही थी, है ना। अभी वो क्या है, इन सबसे दूर है। अभी इनके मेंटर ने इनको बोल रखा है, श्रेया तुम सेल्फ प्रिपरेशन करो, कोचिंग बाद में ज्वाइन करना, पहले तुम खुद एक बारी फैमिलियर हो जाओ, थोड़ा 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 सबके बारे में जान लो। तो इसके रीजन क्या है? और ये चैप्टर बहुत ब्यूटीफुल तरीके से लिखा गया है, है ना शाइनी? ये पर्सनल लाइफ के बारे में आपने देखा होगा, आप तो स्पेक्ट्रम पढ़ चुके हो, उसमें तो सिर्फ फैक्ट्स और बिल्कुल मतलब ठोस तरीके से उनकी मूवमेंट्स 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 को बताया जाता है ना, एनालिसिस उनकी लाइफ के बारे में कम करी जाती है। जैसे कि मैंने आपको बोला था, इस बुक को पढ़ते ही श्रेया मुझे पता लग गया था, मैं एक्सपेरिमेंट्स में ट्रुथ का यूज करा गया इस बुक के अंदर काफी ज्यादा। हाँ, तो खैर छोड़ो ये सब बातें, इसको देखते हैं। Gandhi ji reasons for not joining the existing political organisations just after his arrival in India can be explained in his own words. अभी ओन वर्ड्स कहां से निकाले गए हैं? उनकी बुक से, my experiments with truth. कहते हैं at, at my time of life, जो मेरा जीवन काल है, जिस टाइम पर मैं इंडिया आया हूं, मतलब काइंड ऑफ जो मेरा वक्त, मेरा जमाना जो चल रहा है, and with views firmly formed on several matters, और जो मेरी विचारधारा है जो कि अलग अलग मुद्दों पर जो डेवलप हुई है, I could only join an organisation to affect its policy and not be affected by it. कहते हैं मैं एक ऐसा किस्म का इंसान हूं कि अगर मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी संस्था, किसी पार्टी को ज्वाइन कर भी लूंगा ना, उसकी वजह से मैं उसकी सिर्फ कोर पॉलिसी को ही अफेक्ट करूंगा, मैं उससे अफेक्ट नहीं होने वाला, मतलब मैं उसका इंटरनल स्ट्रक्चर ही चेंज कर दूंगा।
अब ये कोई अपने वर्चस्वधारी होने की बात नहीं कर रहे हैं कि भाई मेरा दबदबा चलेगा वहां पर, मैं किसी की नहीं सुनता। ये बेसिकली ये बोल रहे हैं कि मतलब मैं सही को सही और गलत को गलत बताने की वहां पर एक क्षमता रखूंगा। This does not mean that I would not now have an open mind to receive new light. इसका मतलब ये भी नहीं है कि वहां पर कोई मुझे कुछ नया पर्सपेक्टिव देने की कोशिश करेगा, कोई मेंबर कुछ बताने की कोशिश कर रहा है तो मैं उसको सुनूंगा ही नहीं या समझूंगा ही नहीं या जानूंगा ही नहीं। I simply wish to emphasize the fact that the new light will have to be specially dazzling in order to entrance me. अगर मुझे किसी की बात कोई इंप्रेस कर सके तो वो सिर्फ यही होगी कि मुझे एक नया पर्सपेक्टिव मिले और मैं उसकी बातों को एक इमेजिनरी वे में कि अगर इसको इंप्लीमेंट करा गया तो इससे रिजल्ट मिलेंगे, जब मैं इस चीज़ के ऊपर सेटिस्फाई हो जाऊंगा तभी मैं उसकी बातों को मानूंगा। इसलिए मुझे कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करना ही नहीं है, क्योंकि मेरे ज्वाइन करने की वजह से मैं अपने विचार रखूंगा, सामने वाले के विचारों को कम हो सकता है रिस्पेक्ट दूं, या फिर मैं विचारधाराओं से लोगों की वाकिफी ना रखता हूं तो लोगों की शक्ल बनेगी, तो इसलिए मैं भी थोड़ा सा अलग ही चल रहा हूं। तो in other words, Gandhi ji could join only, Gandhi ji could only join an organisation और a movement that adopted non violent satyagraha as its method of struggle. और अभी तक ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन थी नहीं। नॉन वायलेंट तो ठीक है, लेकिन सत्याग्रह की बात पर क्या चले। अब देखो सत्याग्रह के आप कहोगे सर है तो इतनी सारी नॉन वायलेंट वगैरह मूवमेंट, अब तो एक्सट्रीमिस्ट भी सही रास्ते पर आ गए हैं, ठीक है, सत्याग्रह तो हर कोई कर रहा है, लेकिन बात यार ये आ जाती है ना गांधी जी के मेथड्स ऑफ सत्याग्रह, इनके प्रिंसिपल्स। सत्याग्रह एक मास स्ट्रगल है, it is a search for truth, but you should adopt a non violent approach. ये वाला काम तो वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर याद है, ये वाला तो मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट दोनों कर रहे हैं, और कुछ कुछ तो रेवोल्यूशनरी टेररिस्ट भी कर रहे थे कि चलो कोई बात नहीं यार, क्या पता आजादी दे ही दे, उनको यकीन नहीं था इस बात के ऊपर, लेकिन फिर भी ये वाला काम कौन नहीं कर रहा है। लेकिन गांधी जी अपनी सत्याग्रह है, अपनी सत्याग्रह के प्रिंसिपल्स को फॉलो करवाना चाह रहे हैं, और वही कहते हैं कि पहले कोई ऑर्गेनाइजेशन पहले मेरी इस बात को सीख ले, समझ ले, तब मैं ज्वाइन करूं, क्योंकि इससे फिर मेरा और उसका आइडियोलॉजिकल क्लैश नहीं होगा। तो गांधी जी एंड गोपाल कृष्ण गोखले, ये महात्मा गांधी और ये है गोपाल कृष्ण गोखले। किसके कहने पर ये साउथ अफ्रीका गए थे गांधी जी? दादा अब्दुल्ला, दादा अब्दुल्ला याद है?
तो maintaining distance from political affairs did not however mean that Gandhi ji was going to remain politically idle. कि मैं कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन नहीं कर रहा हूं तो भाई मैं एक्टिवली पॉलिटिकल स्टेजेस में पार्टिसिपेट करूंगा ही नहीं, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स पर पार्टिसिपेट करूंगा ही नहीं, ऐसा नहीं था। पहले हिंदुस्तान को सीख रहे हैं, जनता को जान रहे हैं, सारी चीज़ें समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो 1917 में और 1918 में he was involve in three significant struggles. और कहते हैं गांधी ने इंडिया में आकर क्या करा था, केक खाया था, सी ए के ई, केक। ये वाली बात पता है ना, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं ना, चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा, जानने का एक तरीका है। जब कुणाल कह रहा था सच में खाया था केक। तो during the course of 1917 and early 1918 he was involve in three significant struggles. लेकिन क्या इसके लिए इनको कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन ज्वाइन करनी पड़ी? इंडिपेंडेंट रूप से ही करा ना जो करा इन्होंने यहां पर। इनका यह मानना था पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एक सेटअप देती है अल्टीमेटली, लेकिन आपको डीलिंग किसके साथ करनी पड़ती है, जनता को साथ लेकर चलना पड़ता है ना। तो क्यों ना डायरेक्टली जनता के सपोर्ट से ही कोई सत्याग्रह लॉन्च कर दो, कोई मास स्ट्रगल लॉन्च कर दो, क्यों इतनी नौटंकी करनी? पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस में फिर सबके मुंह बनेंगे, सबका कंसेंसस चाहिए, कोई मेजोरिटी में है, कोई मान रहा है बात, कोई नहीं मान रहा है बात। तो बेटर क्या है, डायरेक्टली जनता के साथ डीलिंग करो अगर आप उन्हीं के लिए काम कर रहे हो तो। तो चंपारण मूवमेंट इन बिहार, उसके बाद अहमदाबाद के अंदर, और फिर खेड़ा गुजरात। तो कॉमन फीचर्स इन जो इन सारी जो स्ट्रगल्स के थे, Champaran, Ahmedabad, Kheda, it was that they were related to specific local issues, जिससे ये ग्रास रूट लेवल पर, जिससे ग्रास रूट लेवल पर जनता के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। And that they were fought for the economic demands of the masses, जहां पर लोगों के जीवन को चलाने के लिए, जीवन व्यापन के लिए अपना गुजारा करना और रोटी की लड़ाई जहां पर है, I repeat my words, food struggle है जहां पर लोगों की, ये जो इकोनॉमिक डिमांड से मतलब काइंड ऑफ अगर वहां पर प्रशासन उनकी बातें नहीं मानता तो लोगों के जीवन से उनकी दो वक्त की रोटी भी चली जाती।
ऐसे लोगों की ग्रास रूट लेवल पर जाकर गांधी जी ने मदद करी और उनके साथ वो कनेक्ट कर पाए, लोग भी अपने आप को उनके साथ एसोसिएट करके देख पाए। और यहाँ पर इन तीनों सक्सेसफुल स्टोरीज के बाद, इन तीनों सक्सेसफुल स्ट्रगल्स के बाद गांधी जी को बहुत मेजर सपोर्ट मिलेगा ग्रास रूट लेवल पर। तो नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे गांधी जी की शुरुआती दौर में जब वो भारत आते हैं, उनके तीन इनिशियल मूवमेंट्स के बारे में। चंपारण, जो कि इनका पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, अहमदाबाद की mill strike, first hunger strike and Kheda Satyagraha, first non cooperation movement. इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.